कोरोना वायरस के महासंकट के बीच आज प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के विशेष कार्यक्रम को संबोधित किया। प्रधानमंत्री ने अपने भाषण की शुरुआत बंगाली भाषा में की। यह कार्यक्रम कोलकाता में हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने इस दौरान कहा कि पिचानवे साल के आईसीसी ने देश की सेवा की है। प्रधानमंत्री modi ने कहा कि अपने गठन के बाद आईसीसी ने अब तक काफी कुछ देखा है और भारत की विकास यात्रा का हिस्सा रहा है। इस साल की बैठक ऐसे वक्त पर हो रही है जब कई देश देश कई मुश्किलों को झेल रहा है। आज देश में कोरोना वायरस है, टिड्डी की चुनौती है, कहीं आग लग रही है तो रोज भूकंप के झटके महसूस किए जा रहे हैं। इस बीच दो साइक्लोन भी आए हैं। कभी-कभी समय भी हमारी परीक्षा लेता है। पीएम modi ने कहा कि इस वक्त मुसीबत की दवाई सिर्फ मजबूती है। मुश्किल वक्त में भारत हमेशा आगे बढ़कर सामने आया है। आज पूरी दुनिया ही इस संकट से लड़ रही है। कोरोना वॉरियर्स के साथ देश इस लड़ाई में पीछे नहीं है। प्रधानमंत्री ने कहा कि अब देशवासी के मन में संकल्प है कि आपदा को अवसर में बदलना है। इस संकट को देश का टर्निंग पॉइंट बनाना है। आत्मनिर्भर भारत ही टर्निंग पॉइंट है। दुनिया भर में कोरोना का कोहराम जारी है। कोरोना वायरस से मरने वालों का।